कल तक मंगोलिया में पुतिन की गिरफ तारीक हो सकती है इसे खबर से हलचल मची हुई थी लेकिन आज एक नए बयान ने संसरी मचा दी है ये बयान खुद आया है रूस की राष्टपती व्लादिमिर पुतिन की ओर से नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का मैं हूँ अपढ़ना मौज़म आपके साथ और मेरे साथ है मेरे सहयोगी पुनीत मिश्रा जिनको आप जानते हैं इंटरनाशनल मामलों में ये तमाम अपडेट्स लेकर आते हैं अपने पूरे डिटेल्ड अनलिसिस के साथ पुनीत क कि तरफ से पहली बात तो रूस और यूकरेन का युद्ध जो चल रहा है वो चल रहा है धाई साल से और पहली बार पुतिन ने इस मामले में मूँ खोला है या इस मामले में कोई बयान दिया है और क्या कहा है बयान सुरखियों में सुबह से चल रहा है लेकिन इसका अनलिस या फिर चाइना या फिर ब्राजीन तीनों में से कोई राजी हो जाए तो हम बाचीत करने के लिए तयार हैं ये बड़ा बयान पुतिन की तरफ से आना आपने आप में क्योंकि धाई साल हो गए युक्रेन की तरफ से तो कई दफा ये बात हो चुकी है पुरी जान तक मुझे याद है कि जब जंग शुरू हुई थी तो शुरुआती दोर में ही एक बार कोशिच हुई थी समझाता कराने की और उस समय समझाता हुआ था लेकिन समझाता लागू नहीं हो पाया था बिल्कुल पुतिन ने इसी बात का जिकर किया है कि जंग शुरू होने से पहले रूस और साथी साथ दोनों मुलक जो है जिनका विवाद चल रहा था जो दो शुरू होने से पहले दोनों एक मेज पर थे उस पर कुछ समझोते हुए थे यूकरेन और रूस के बीच लेकिन वो समझोते लागू नहीं हुए और लागू नहीं हुए और इसी वज़े से अब पुतिन कह रहे हैं उन्होंने ये तक कहा है देखिए बड़ी कली पड़ी में उन्होंने क्या का है उन्होंने का है कि हम जानते हैं कि हम ऐसे लोगों से सामना कर रहे हैं जो समझोतों का सम्मान नहीं करते हैं आप समझ रही है इशारा भी है और दूसरी तरफ ये भी का है कि हां हम भाचीत के लिए तैयार है इशारा कर दिया है यूकरेन की हो पाया गेंद यूक्रेयन के पाले में डाल दी है लेकिन इस बार जो ये शांती समझोते की बात पुतिन कर रहे हैं पुरी जाना चाहूंगे क्या पुतिन ठग गए है युद्ध से क्योंकि उनके देश के अंदर भी स्तरा की मांग उठ रही थी या वो अब उन्हें लग र रूस के बीच जब से युद्ध चल रहा है तो रूस के ऊपर बहुत सारे प्रतिबंध लगे हुए हैं और उन प्रतिबंधों को भी देखना होगा साथ ही साथ जिस तरीके से यूक्रेयन ने अभी रूस के एक बड़े इलाके को कुर्स को कबजा लिया है उसके बाद इस् जमीन को युक्रेयन की कबजाया है वो जमीन हम वापस नहीं करेंगे लेकिन इससे बड़ी बात क्या है इससे बड़ी बात ये है कि ये युद्ध क्यों शुरू हुआ था क्योंकि नाटो अपना विस्तार कर रहा था नाटो में 32 देश शामिल है और उसमें युक्रेयन भी शामिल होने जा रहा था और युक्रेइन की इसी एंट्री से पुतिन को परहेस था बिलकुल परहेस था क्योंकि नाटो की स्थापना ही सोवियत संग जब अलग हुआ और उसका विस्तार न हो पाए इसलिए नाटो की स्थापना ऐसी मानी जाती है और इसमें 32 देश हैं युक फिर आपको हम शामिल कर सकते हैं तो सबसे बड़ी बात यह है कि नाटो में क्या युक्रेइन शामिल हो जाएगा अगर शांती होती है तो और क्या रूस ऐसा होने देगा सबसे बड़ी बात और है यह जब पुतिन की तरफ से यह बयान आया तो यह आया है इस्टर्ण Tech Research । फौरम में अब ये इस्टर्ण 9 फौरम क्या है यह समझना बहुत ज्यादा जरूरीर है क्योंकि उन्होंने कि जिक्र किया है, उन्होंने जिक्र किया है, ब्रिक्स वाले देशों में से एक देश का, तीन देशों का, ब्राजील का जिक्र किया है, इंडिया का जिक्र किया है, और चाइना का जिक्र किया है, भारत चाइना का समझ आता है, लेकि ब्राजील का जिक्र यहां पर, क्योंकि ब् प DCW 1527 जैनृ गर्टियां और हम को अब पूरब की तरफ देखना चाहिए भारत भी तो यही कह रहा है हाँ बिल्कु भविष्चे के इशारा कर दे कि बहुत हुआ पश्चिम-पश्चिम का राग पूरब की तरफ देखे कि पूरब में भविष्चे की शक्तियां बैठी हुई है बस यही बात है और सबसे बड़ी बात देखिए पोतिन की तरफ से यह जो बयान आया ना यह इसक कर रहे हैं बहुत बड़ी बात ध्यांतर सुनिए बिल्कुल कि चाइना भी नाटो में नहीं है इंडिया भी नाटो में यह सारे देश नहीं है समझ नहीं आप और अगर ऐसी परिस्थिती बनती है तो ब्रिक्स बनाम नाटो और सबसे बड़ी बात कि जब यह Eastern Economic Forum में यह ब आप तरुज के राश्व पती के आँखों में आखे-डाल कर यह कह दिया कि यह समय युदिका नहीं है मैं बिल्कुल तस्वीरे वायरईल भी हुई थी और सबसे बड़ी बात क्या है सबसे बड़ी बात यह कि भारत का अब इसमें रूल क्या है इस ब्हारत मध् pillarक्ता के ल मीडियेटर की भूमिका में रह सकते हैं लेकिन शर्त यह है कि दोनों देश राजी होने चाहिए और एक तरफ युक्रेन कह चुका है अब रशिया भी कह रहा है पुतिन भी कह रहे हैं तो क्या ये जो इस्थान है ये भारत ही होगा और भी चीजे हैं भारत और चाइना एक दूसरे के विरोधी लेकिन अगर उन्होंने ये कहा है हलाकि हमार ब्राजिल से तो बहुत अच्छे रिष्टे हैं लेकिन अगर उन्होंने कहा है तो इसके अंदर ही अंदर बहुत सारी चीज़ा बुनी गई है सबसे बड़ी बात ये कि उक्रेन का दौरा करके हमारे पुरदान मंतरी जब लोटे थे तब उसके कुछी दिनों बाद पुतिन ने बात की थी जो बाइडन ने बात की थी बिलकु पुनी तर एक और बात मंतरी का तीन दिन का दौरा जो है वो इसी से जुड़ा हुआ है लेकिन विस्तारवाद के खिलाफ है भारत दरसल क्या चा रहा है भारत चा रहा है की छोटे-छोटे देशों को अपने साथ ले वहां पर बिसनस करे क्योंकि कुल मिलाकर ट्रेड से दुनिया चलती है पति ने और कही है और ऐसी वजह से चारे ले कर अपनी मुद्रा में व्यापार कर रहे हैं तो कुल मिलाकर अमेरिका और रूस दोनों की अदावत तो किसी से चिपी नहीं है तो एक तीर सा कई निशाने साधने की कुशिश कर रहे हैं पुटी बहुत अच्छा देखिए हमने आपसे शुरुबात में ही कहा था कि जो पुनीद हैं वो इतनी पैनी नजर रखते हैं जो अंतरास्ते स्थरमत अमाम चीजे हो रही हैं उनका इतना गहरा विश्टलेशन आपको कहीं और मैं दावे के साथ कह सकते हूं कहीं और देखने को नहीं मिलेगा आपके सामने एक बार फिर हाजिर होंगे कुछ और नए मामलों पर पूरी अपडेट के साथ और पूरीत के एक्सपर्ट अनलेजिस के साथ फिलाल हमें दीजिये जासत नमस्का आंगे